हर कोई इंसान अमीर बनना चाहता है और अमीर बनने का सिर्फ एक ही रास्ता है, Financial Planning. यदि आपको अमीर बनना है, अगले 20 या 10 साल बाद या 30 साल बाद आप अपने को कहाँ देखते हैं, यह डिपेंड करता है कि आपने Financial Planning किस तरह से की, किस तरह से आपने रिस्क को मैनेज किया, कैसे आपने कैश फ्लो को बनाए रखा, कैसे आपने अपने गोल को अचीव करने के लिए प्लानिंग की। यह डिसाइड करता है आपकी Financial Planning और आपका ड्रीम क्या है इन पर। तो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कैसे आप Financial Planning कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Financial Planning आप कैसे कर सकते हैं इसको जानना। यदि आप Financial Planning नहीं करोगे तो आप उस तर, उसी तरह होंगे जैसे आप ड्राइवरलेस कार में ट्रेवल कर रहे हो। यानी जो ज़िंदगी है वह आपकी कार है और वह कैसी है, ड्राइवरलेस, और उसमें जिसमें आप बैठे हैं वह आप हैं। यानी यदि आप बिना गोल बिना ड्रीम के कहीं यात्रा या अपनी ज़िंदगी या अपनी लाइफ को जीते हो तो आप ड्राइवरलेस कार में सफ़र कर रहे हैं। यानी आपकी लाइफ का में जोखिम या क्राइसिस आने वाले हैं। और वह क्यों आएंगे? क्योंकि आपने Financial Planning इस तरह से नहीं की कि आगे आने वाले समय में आपको उसका बेनिफिट मिल सके। यानी आने आगे आने वाले समय में आप उतनी एसेट क्रिएट कर पाएँ कि आपके आगे की लाइफ को आप सर्वाइव कर पाएँ। और यह डिपेंड करेगा कि आप अभी से Financial Planning कैसे करते हैं। तो आइए जानते हैं हम कैसे कर सकते हैं Financial Planning. तो चलिए स्टार्ट करते हैं Financial Planning आप कैसे कर सकते हैं। Financial Planning आप कैसे कर सकते हैं, तो आइए हम इस एक पिरामिड के थ्रू समझते हैं कि आप कैसे अपनी Financial Planning कर सकते हैं। Financial Planning में जो आपका टॉप पर होगा वह आपका गोल होगा, ड्रीम होगा जिसे आप अचीव करना चाहते हैं। लेकिन आपको गोल तक पहुंचने के लिए आपको इतना सफ़र तय करना होगा। तो इस सफ़र में आपको बहुत सारे जोखिम भी आएंगे, बहुत सारे हर्डल्स भी आएंगे, बहुत सारी समस्याएं आएंगी आपके गोल को अचीव करने के लिए। आपका गोल कुछ भी हो सकता है, जैसे आप जर्नलिस्ट बनना चाहते हैं, आईएएस बनना चाहते हैं, या फिर आप बिलीनियर बनना चाहते हैं, या करोड़पति बनना चाहते हैं, आप या आप कोई बड़ा घर हाउस खरीदना चाहते हैं, आप कार खरीदना चाहते हैं। आपका कुछ भी गोल हो सकता है, लेकिन उसको अचीव करने के लिए आपको लंबा सफ़र तय करना होगा। और उस सफ़र को तय करने के लिए आपको डिसाइड करना होगा कि आप किस तरह से Financial Planning करते हैं। तो आज की वीडियो में हम इसी को समझने वाले हैं। आपके गोल तक पहुंचने के लिए आपको मैं इस पिरामिड के द्वारा थ्रू समझाता हूं। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, ड्रीम जो आपका टॉप पर होगा इस, इस तक पहुंचने के लिए आपको रिस्क मैनेज करना होगा। यानी आपको बहुत सारी समस्याएं आएंगी, आपका हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, तो इसको मैनेज करने के लिए आपको हेल्थ इंश्योरेंस करवाना होगा, आपकी प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस करवाना होगा, क्योंकि हेल्थ आपकी वर्किंग एसेट्स है। यानी हेल्थ क्या है, आपकी सम, ऐसी संपत्ति है जिससे आप आगे और भी संपत्ति क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन यदि आपने अपनी हेल्थ को हेज नहीं किया, यानी अपनी रिस्क, जो हेल्थ रिस्क है उसको आपने इंश्योरेंस के थ्रू हेज नहीं किया, तो आपको आगे समस्याएं आएंगी और आपको फाइनेंशियल क्राइसिस आपको अपनी लाइफ में देखने को मिलेंगे। और यह सिर्फ आपके इंडिविजुअल की बात नहीं कर रहे, आपके पूरा परिवार इससे प्रभावित हो सकता है। यदि आपके किसी परिवार को कोई सीरियस प्रॉब्लम हो जाती है या कैंसर हो जाता है या कोई बीमारी हो जाती है, तो यदि आपने कोई इंश्योरेंस नहीं करवाया अपने फैमिली का या आपका, तो जब भी कोई ऐसी समस्या आएगी तो आपका पूरा पैसा, पूरी जितनी भी संपत्ति है उस इलाज में पूरी संपत्ति चली जाएगी और आप अपनी लाइफ में कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो उसको मैनेज करने के लिए आप कैसे मैनेज कर सकते हैं इस रिस्क को, उसको मैनेज करने के लिए आप हेल्थ इंश्योरेंस कीजिए, प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस कीजिए, कार का इंश्योरेंस कीजिए। एक तरीका हो गया ये अपने गोल तक पहुंचने के लिए, मैं आपको इस पिरामिड के थ्रू समझा रहा हूं। तो एक तरीका होगा आपका रिस्क को मैनेज करना सीखना है। आने वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे रिस्क को मैनेज कर सकते हैं। दूसरा होगा कैश फ्लो प्लानिंग। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि आप कैसे बजटिंग कर सकते थे, तो जो दूसरा आपका कदम होगा वह होगा आपको कैश फ्लो प्लानिंग। यानी आपको यह पता होना चाहिए कि आपका जो अर्निंग हो रही है, इनकम आ रही है, वह कहाँ खर्च हो रही है। तो यह भी आपको डिसाइड करना है कि आपकी कैश फ्लो डिटरमाइन करना है कि कहाँ जा रहा है आपका पैसा और कितना खर्च हो रहा है। फिर आपको डिसाइड करना है कि आप कहाँ पैसे बचा सकते हैं। और वह मैंने आपको बजटिंग वाले जो वीडियो है, फर्स्ट लेक्चर था, उसमें आपको बताया था। देन हमारा अगला जो कदम होगा वह होगा हेल्थ। हेल्थ पर भी आपको इंश्योरेंस में, जैसा कि मैंने बताया, हेल्थ हेल्थ इंश्योरेंस करवाना है, मेडिकल इंश्योरेंस करवाना है, दुर्घटना बीमा जितने होते हैं इन सभी को आपको करवाना है। देन हमारा अगला कदम होगा एस्टेट नीड्स प्लान, यानी जो हमारी लेगेसी हम छोड़ के जाएंगे हमारे डेथ के बाद, उसको हमें डिसाइड करना है कि हमें किसे देनी है वो है, यानी हमें लीगली डॉक्यूमेंट एग्रीमेंट बना बना लेने हैं कि किसको कितनी देनी है फ्यूचर सिक्योरिटी के लिए। और हमारी फ्यूचर की जितनी भी एक्सपेक्टेशन है उनको अचीव करने के लिए, और साथ में हमें एक और प्लान बनाना है, रिटायरमेंट प्लान। यानी आप जब रिटायर होंगे तो आपके पास इतनी इनकम होनी चाहिए कि आपका जब आप 60 साल या 70 साल के होंगे तो आप आराम से अपनी लाइफ को जी सकें। तो उसके लिए आपको रिटायरमेंट्स के प्लान भी अभी से बनाने होंगे, आपको मनी को, फाइनेंस को अभी से एक्टिवेट करने होंगे, ताकि आप जब रिटायरमेंट के टाइम पर आपके पास इतना धन हो कि आप आराम से अपनी लाइफ को जी पाएँ। और जो हमारा अगला कदम होगा वह होगा हमारा जो ड्रीम, जिस ड्रीम को आप अचीव करना चाहते हैं वह हमारे पिरामिड में सबसे टॉप पर है। उसको अचीव करने के लिए आपको इन सभी कदम को अपनाना होगा, तभी आप सही से जो आपका गोल है, जो आपका Financial Planning करने का तरीका जो मैंने बेसिक्स आपको बताया, risk management, cash flow, estates needs plans, And retirement plan, health, क्योंकि हेल्थ आपकी वर्किंग एसेट है, यदि आपको कुछ भी हो जाता है तो आप गोल को अचीव नहीं कर पाएंगे। जैसे कि आप यदि एक कार में, जैसे कि मैंने आपको एक उदाहरण बताया, यदि आप कार में ड्राइव कर रहे हैं, कार में यदि आपने सीट बेल्ट नहीं बांधा, यानी आपने जितने भी सेफ्टी के नॉर्म हैं उन नियमों का यदि आपने पालन नहीं किया तो निश्चित ही आपको जोखिम आगे मिलेगा ही मिलेगा। तो आपको हेल्थ इंश्योरेंस भी करवाना और टॉप पे रहेगा हमारा ड्रीम, क्योंकि हमारे ड्रीम तक पहुंचने में हमें बहुत सारे हर्डल्स आएंगे, तो उन हर्डल्स को रिस्क हेज करना भी बहुत ज़रूरी है। तो आइए अब हम विस्तार से बताते हैं कि आप कैसे फाइनेंशियल हेल्थ चेकलिस्ट यानी प्लानिंग जो आपको करनी है कैसे कर सकते हैं। नेटवर्थ कैलकुलेट करनी है। नेटवर्थ आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? सबसे पहले आपको जितनी भी आपकी टोटल एसेट्स हैं, जैसे आपकी कार हो गया, होम हो गया या बैंक में जमा अमाउंट हो गया, इन सभी को आपको कैलकुलेट कर लेना है। उसके बाद क्या करना है हमें नेटवर्थ कैलकुलेट की जितनी भी आपकी liability, liability in the sense की जित लाइबिलिटी वो होती है जो आपको चुकानी होती है, जैसे लोन हो गया, डेट हो गया, जो कर्ज आपको चुकाना होता है वह लाइबिलिटीज़ में आता है, इन लाइबिलिटीज़ में आता है। अब आपको नेटवर्थ कैलकुलेट करने के लिए टोटल एसेट्स में से आपको टोटल लाइबिलिटी को माइनस कर देना है, तो आपकी नेटवर्थ कैलकुलेट हो जाएगी। अब आपको डिसाइड करना है कि अगले आप पाँच से दस साल में आप कितनी अपने एसेट्स को बनाना चाहते हैं। तो यह डिपेंड करेगा कि आप Financial Planning में अपना गोल क्या है। आपका गोल आपको कोई भी फाइनेंशियल प्लान प्लानर नहीं बता पाएगा, मैं भी आपको नहीं बता पाऊंगा। गोल आपको डिसाइड करना है कि आपका गोल क्या है। आप कार खरीदना चाहते हैं, बड़ा सा हाउस खरीदना चाहते हैं, इसको डिसाइड करने के बाद आपको जो मैंने आपको में पॉइंट्स बताए हैं उन पॉइंट्स के ध्यान में रखते हुए आप खुद अपने आप से फाइनेंशियल हेल्थ चेकलिस्ट बनाइए और अगले पाँच से दस साल के बा-, बाद आप कहाँ होंगे यह आपकी Financial Planning पर डिपेंड करेगा। और आगे आने वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप इन्वेस्टमेंट से कैसे अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं और अगले पाँच से दस साल के बाद आप बिलीनियर या मिलीनियर करोड़पति बन सकते हैं। तो आगे आने वाले वीडियो को आप ज़रूर देखिए। इसी नोट के साथ वीडियो का अंत करते हैं। आगे आने वाले वीडियो को आप ज़रूर देखिए और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिए।